आज हम इस वीडियो में मैगी बनाने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं मिथिलेश राजभर और आप लोग देख रहे हैं Mithilesh ki Rasoi यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में मैगी बनाकर बताएंगे, जो बेहद आसानी से सिंपल सी मैगी बनती है। अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो के चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये थोड़ा सा लहसुन ले लिया है हमने, इसको बारीक बारीक कट कर लेते हैं। और ये मिर्ची है जो हम इसको लंबे लंबे इस तरीके से फाड़ लेते हैं। और प्याज को भी हम बारीक बारीक कट कर लेंगे। ये बिल्कुल छोटे साइज़ का प्याज है, एक बिल्कुल ही छोटे साइज़ का हमने टमाटर ले रखा है, इसको भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। और ये हमने थोड़े से मटर के दाने ले रखे हैं और ये थोड़े थोड़े इसलिए ले रखे हैं कि हमको एक ही मैगी बनाना है। तो कढ़ाई हमने गैस पे गरम कर लिया है, इसमें हम तेल डाल लेते हैं और यह लहसुन और मिर्ची को भून लेते हैं, थोड़ा ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। इसको हम चला लेते हैं, थोड़ा चला कर इसको फ्राई करेंगे। तो ये ब्राउन कलर का यानी भूरा कलर का हो चुका है। तो इसमें हम प्याज भी डालकर इसको भी भूरा होने तक भून लेंगे या नरम होने तक भून लेंगे। प्याज देखिए हल्का हल्का भूरा हो चुका है। तो इसमें हम मटर डाल लेते हैं, इसको भी हम इसे दो मिनट तक भून लेते हैं और इसमें हम टमाटर डालकर उसको भी भून लेंगे। आप चाहें तो इसमें इसी के साथ नमक डाल सकते हैं, नमक और थोड़ी सी हल्दी, या नहीं तो पानी डालने के बाद भी डाल सकते हैं। अब हमने इसको भून लिया है, टमाटर भी थोड़े गल चुके हैं, तो हम इसमें पानी डाल देते हैं, ज़्यादा नहीं डालेंगे, एक से डेढ़ कप तक पानी डालेंगे। हम इसमें थोड़ा सा ग्रेवी बनाने वाले हैं। तो ये पानी को हमने डाल दिया है, पानी भी उबलने लगा है। तो ये मैगी है, ये मैगी मतलब मैगी नहीं है, कुछ मतलब मैगी का डुप्लीकेट है। इसका स्वाद भी अच्छा नहीं आता है, लेकिन हमारे यहाँ यही मिला तो हमने ले लिया। इसको हम तोड़ कर डाल देते हैं। और इसमें भूनते समय अगर आप चाहें तो मसाला मिला सकते हैं। इसमें सबसे बेस्ट मसाला एक मार्केट में राजेश मसाला मिलता है, उसको इसमें थोड़ा सा डाल लें तो स्वाद अच्छा आता है।
लेकिन मैंने इसमें सिर्फ मैगी का ही मसाला डाला है, क्योंकि हमको लाइट खाना पसंद है। हमको ज़्यादा गरिष्ठ भोजन या जिसको हैवी बोलते हैं वो खाना पसंद नहीं है, इसलिए हमने मसाला नहीं डाला है। आपको खाना पसंद हो तो मसाला डाल सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें सब्जियां प्रयोग किया है इसलिए। इसको हम अच्छे से चला लेते हैं ताकि जो भी मैगी है आपस में चिपकी ना रहे, सब खुल जाए। और इसमें हम नमक और हल्दी मिला लेते हैं। इसको हम चला के पका लेते हैं। अब ये पक चुका है तो हम इसको उतार लेते हैं और इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए, तो इसमें थोड़ी सी ग्रेवी या करी जो भी बोलें रह गई है, तो इसको हमको रोटी के साथ खाना है, इसलिए हमने इसमें ग्रेवी रखा है। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताइए। तो ये लीजिए, गर्मा गर्म मैगी तैयार है। तो मैगी को गर्मा गर्म ही खाएं, ठंडा होने के बाद अच्छा नहीं लगता है।